नमस्कार दोस्तों, बेरोजगार गुरुजी चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं world popular wireless earphone Apple AirPods और यह है airpod 2nd generation. तो दोस्तों unboxing करते हैं अपने प्यारे रामपुरी से। इस पर एक थिन पॉलीथीन लेयर है, इसको हम हटाएंगे। तो दोस्तों बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या कंटेंट एप्पल ने हमें इसमें दिए हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमको एक पाउच देखने को मिलता है। इसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए हैं। इन डॉक्यूमेंट्स से हम जानकारी ले सकते हैं कि किस प्रकार इनको डिवाइस के साथ पेयर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दिए गए हैं एयरपॉड, ये हैं airpods 2 और देखते हैं, और एक केबल दिया हुआ है, type A to lightning cable है। इससे हम airpods को charge कर सकते हैं और ये airpods वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करते हैं, तो इसको हम wirelessly भी चार्ज कर सकते हैं।
बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू की। दिखने में यह काफ़ी सुंदर है। प्लास्टिक बॉडी का इसमें यूज किया गया है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी है, बहुत सॉलिड है ये। और नीचे की तरफ देखें तो एक लाइटनिंग पोर्ट दिया गया है। एप्पल के किसी भी लाइटनिंग केबल से इसे चार्ज कर सकते हैं। पीछे की तरफ एक बटन दिया गया है, इससे हम इसे रीसेट या फिर एंड्रॉयड डिवाइस से पेयर कर सकते हैं। सामने की तरफ एक छोटी सी LED light दी हुई है, यह चार्जिंग इंडिकेशन शो करती है। इसे खोलकर हम देखते हैं। और ये जो ढक्कन दिया है इसमें एक मैग्नेट दिया गया है, इससे हम इसे आसानी से खोल सकते हैं या बंद कर सकते हैं। airpods को निकालते हैं। यह भी काफ़ी सॉलिड हैं, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और दिखने में काफ़ी सिमिलर हैं ये एप्पल के ईयरफोन्स के। और जो फर्स्ट जनरेशन का एयरपॉड था सेम उसके जैसे ये दिखते हैं। बात करते हैं specifications की। इसके अधिकतर feature Apple AirPod first generation जैसे ही हैं, लेकिन इसमें कुछ मेजर अपग्रेड किए गए हैं। पहला फीचर जो अपग्रेड किया गया है वो है कि अब Apple AirPod wireless charging case के साथ आते हैं, जिससे इसे हम किसी भी ची वायरलेस चार्जर से चार्ज कर सकते हैं।
साथ ही कुछ बैटरी इम्प्रूवमेंट किए गए हैं। चार्जिंग केस को मिलाकर ये लगभग 24 घंटे से ज़्यादा तक का बैटरी बैकअप दे देते हैं। एयरपॉड से आप अगर म्यूजिक सुनते हैं तो ये लगभग आपको 5 घंटे का बैटरी बैकअप देते हैं। फास्ट चार्जिंग ये एयरपॉड हो जाते हैं। 15 मिनट में लगभग आपको 3 घंटे का बैटरी बैकअप देते हैं। दूसरा अपग्रेड जो किया गया है वो है न्यू H1 headphone chip. इससे पहले फर्स्ट जनरेशन एयरपॉड में वो W1 chip का यूज किया गया था। H1 chip airpod 2 की कनेक्टिविटी और स्टेबिलिटी को इम्प्रूव करता है। इस चिप की मदद से आप अपने एप्पल डिवाइसेज के बीच में दुगनी स्पीड से स्विच कर सकते हैं। साथ ही कॉल कनेक्टिविटी को 1.5 गुना और गेमिंग साउंड डिले को 30% इम्प्रूवमेंट किया गया है। तीसरा अपग्रेड है hey Siri. Apple AirPod first generation में डबल टैप करके सिरी एक्टिवेट करना होता था, लेकिन इसमें आप direct hey Siri voice command से सिरी को कमांड दे सकते हैं। एप्पल एयरपॉड में ऑप्टिकल सेंसर और मोशन एक्सेलेरोमीटर सेंसर दिए हुए हैं, जिनकी मदद से हम म्यूजिक सुनते समय डबल टैप करके music play pause, next music या फिर कॉल अटेंड कर सकते हैं। साथ ही हम अपना एक ईयरफोन अगर निकालते हैं तो म्यूजिक अपने आप रुक जाता है। करते हैं क्विक सेटअप। सबसे पहले आपको ब्लूटूथ ऑन कर लेना है और उसके बाद अपने एयरपॉड्स के इस ढक्कन को ओपन करना है। जैसे आप इसे ओपन करते हैं तो आपके मोबाइल पर एक पॉपअप आता है जिस पे लिखा होता है कनेक्ट। जैसे आप कनेक्ट बटन को दबाते हैं तो ये आपके मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है और जैसे कनेक्ट होता है तो ये आपके मोबाइल चार्जिंग केस और एयरपॉड्स की बैटरी को दर्शाता है, दिखाता है कि कितनी बैटरी इसमें है। एक बार कनेक्ट होने के बाद दोबारा कनेक्ट करना आसान है। इस प्रकार ढक्कन खोलेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा और उसके बाद आप अपने एयरपॉड्स को निकाल के अपना म्यूजिक एंजॉय कर सकते हैं। और एयरपॉड जैसे बाहर निकालते हैं तो आपके एयरपॉड्स की बैटरी लाइफ शो करता है और जैसे ही हम इनको दोबारा रखते हैं तो केस की बैटरी लाइफ शो करता है। बंद करने पर ये अपने आप डिस्कनेक्ट हो जाता है। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो साउंड क्वालिटी इसकी काफ़ी बेहतरीन है। साउंड काफ़ी क्रिस्प एंड क्लियर सुनाई देता है। अगर बात करें इसके बास की तो वो ना ही बहुत ज़्यादा है और ना ही उतना कम, एकदम बैलेंस्ड है। अगर कॉल वॉइस क्वालिटी की बात करें तो आपको सामने वाले की आवाज़ बहुत ही एकदम क्लियर सुनाई देगी और इसका माइक्रोफोन भी इतना कैपेबल है या फिर इतना अच्छा है कि अगर आप स्ट्रीट में भी चलते हुए बात कर रहे हैं तो आपकी आवाज़ सामने वाले को बहुत ही साफ़ सुनाई देती है। दोस्तों, सवाल ये है कि आपको ये अपग्रेड करनी चाहिए या नहीं। अगर आपके पास ऑलरेडी एयरपॉड्स फर्स्ट जनरेशन है तो आपको अपग्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप पहली बार एयरपॉड्स ले रहे हैं तो आप ये ख़रीद सकते हैं।
बात करते हैं इंडिया में इसकी प्राइस की, तो अगर आप इसे वायरलेस चार्जिंग केस सहित ख़रीदना चाहते हैं तो इसकी प्राइस है 18,900 रुपये और अगर आप इसे विदाउट वायरलेस चार्जिंग केस लेना चाहते हैं तो ये आपको पड़ेगा 14,900 रुपये का। Thank you for watching friends. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।